इन आदतों से नाराज हो जाती है मा लच्मी नमबर एक स्याम को सोना सास्त्रों में माना गया है कि स्याम के समय सोना नहीं चाहिए यह समय माता लच्मी के आने का होता है ऐसे में इस वक्त सोने से माता लच्मी नाराज हो जाती है नमबर दो, सूर्य उदे के बाद सपाई वास्तु सास्तर की माने तो सूर्य उदे के बाद घर की सपाई नहीं करनी चाहिए सूर्य उदे के बाद सपाई करने से मालच्मी नाराज हो जाती है और उस घर के दरवाजे से लोट जाती है नमबर तीन बिना इसनान रसोई गर में जाना हिंदु धर्म में कहा जाता है कि बिना इसनान किये रसोई गर में नहीं जाना चाहिए ऐसा करने से माल अच्छमी की क्रपा प्राप्त नहीं होती है नमबर चार देर से इसनान करना हिंदु धरम गरंथ विवास्तु सास्तर की माने तो सूर्य उदे से पहले नहना चाहिए अगर आप देरी से इसनान करते हैं तो उस गर में धरितरता आ सकती है नमबर पांच प्रसाद के बाद भोजन इंदु धरम गरंथ के अनुसार पूजा के बाद मालच्मी को प्रसाद चंढाया जाता है लेकिन प्रसाद चंढाने के तुरंत बाद भोजन गरेन नहीं करना चाहिए इससे मालच्मी नाराध हो जाती है बहुत से लोगों को शाम के बक्त कंगी करने की आदत होती है वास्तो के अनुसार ऐसा करना गलत है ऐसा करने से मलचमी नाराध हो जाती है नमबर साथ, क्रोध ना करें क्रोध कम करना चाहिए सास्त्रों की माने तो जिस घर में ज्यादा लोग क्रोध करते हैं उस घर में हमेशा गरीबी और दरिद्रता बनी रहती है जिस से माल लच्मी उस घर में वास नहीं करती है